Good morning all family, कैसे हैं आप सब फ्रेंड। तो मॉर्निंग हो चुकी है और चारों तरफ घर के ये देखिए कितना सारा कोहरा आया हुआ है ना, और काफ़ी ठंड भी लग रही है आज मॉर्निंग में। मैं जैसे ही बाहर घूमने आई तो बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। तो अभी चलते हैं अंदर और देखती हूँ आज मैं क्या बनाने वाली हूँ, क्योंकि आज बच्चे जाएंगे स्कूल। वैसे तो मैंने रात को ही किचन की साफ़ सफाई कर दी थी और रात मैंने दो सब्जियाँ बनाई थी, बैंगन का भरता और आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी, तो वही रखी हुई है, तो उसी से मैं पराठे बना के दे दूँगी। तो गाइज़ मेरे ना बाल बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं अभी, बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, you know. इन्हें रोकने के लिए मैं ऐसा क्या करूं यार। तो मैंने ना रात की सब्ज़ी को गर्म कर लिया था, यानी दोबारा से फ्राई कर लिया था और बच्चों के लिए बना दिए हैं दो दो पराठे मैंने। तो बच्चे जा रहे हैं स्कूल, बच्चों को मैंने शेक दे दिया था नाश्ते में मॉर्निंग में, क्योंकि हमारे घर पे चाय बनती नहीं है गाइस। तो बच्चों का फाइनली लंच पैक हो गया है और अभी यही दे रही हूँ मैं। आज दोपहर में पता नहीं क्या बनेगा, अभी सोचूंगी थोड़ी देर में, तो आपको ज़रूर दिखाऊंगी मैं क्या बनाऊंगी। तो चलिए बच्चों का लंच हो गया है पैक और बच्चों को मैं तैयार करके स्कूल भेज देती हूँ। तो बच्चे जा रहे हैं स्कूल अभी और बच्चों का ना आ, कुछ काम है, यानी काम नहीं है सॉरी, इनको रास्ते में से मुझे आ, पैसे तोड़ा कर देने हैं, तो इनके स्कूल में ब्लड टेस्ट होगा, तो इसलिए तो मुझे भी साथ में जाना पड़ रहा है यहाँ पे। और देखिए हमें देख के ना किनी दौड़ के आ जाती है निकल के बाहर, तो ये देखिए कितनी क्यूट लग रही है ना। <laughs> तो हम निकल चुके हैं घर से और दोनों बेटियां मेरी जा रही हैं तैयार होके। कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो थोड़ा सा ही दूरी पर है इनका स्कूल, बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, पाँच दस मिनट का रास्ता है, पाँच मिनट का समथिंग रास्ता है और बस पहुंच जाएंगे थोड़ी देर में। तो मैंने इनको फिफ्टी फिफ्टी रुपये दे दिए हैं क्योंकि इनके स्कूल में ब्लड टेस्ट होगा और उससे ये पता चलेगा कि जो इनका ब्लड है वो कौन से ग्रुप का है। पता नहीं स्कूल वाले भी क्या क्या करवाते रहते हैं बच्चों से। तो फाइनली मैं इनको छोड़ने के लिए आ गई हूँ और मैं ना स्कूल तक नहीं जाऊँगी, बीच रास्ते से ही इनको छोड़ के वापस आ जाऊँगी, क्योंकि फिर ये आगे को अपने आप चली जाएंगी। ये बीच में गाय वगैरह मिलती है ना, तो इसलिए इनको छोड़ के आना पड़ता है। तो मैं छोड़ के घर पे वापस आ गई हूँ और हस्बैंड भी तैयार हैं ऑफिस जाने के लिए। तो चलिए मैं आपसे बात करूँगी बाद में। तो मैं नहा धोकर आ चुकी हूँ और मुझे बहुत तेज़ वाली भूख लगी है, क्योंकि जब भी मैं नहा धोकर आती हूँ ना तभी मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगती है। तो मैंने सोचा चलो क्यों ना पपीता खाया जाए, क्योंकि रात ही ये हस्बैंड जी लेकर आए थे पपीता और मैंने कल के वीडियो में आपको दिखाया था, आपने देखा भी होगा। तो ये बहुत ही अच्छा निकला है, आप देख सकते हैं एकदम मतलब पका हुआ भी है और एकदम साफ़ है मतलब चारों तरफ से। तो क्या आपको पपीता खाना पसंद है? तो कौन-कौन मेरी वीडियो देखते हैं, कहाँ-कहाँ से आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और क्या आपको पपीता पसंद है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। I know मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है यार, मैं तो मतलब
पपीता लवर हूँ एक तरीके की, है ना। तो मैं इसको ना छोटे छोटे स्क्वायर पीस में काट लूँगी और कटोरा भर के ना, मुझे कटोरा भर के खाना है, पेट भर के खाना है, क्योंकि अभी मेरा हेल्दी स्नैक्स का टाइम भी हो गया था और लंच अभी मैंने कुछ बनाया नहीं है। जब लंच बनेगा तो मैं आपसे शेयर ज़रूर करूँगी और पहले खाऊँगी मैं पपीता, उसके बाद ही मैं लंच बनाऊँगी। तो आज पता नहीं मैं क्या बनाऊँगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो ये देखिए फ्रेंड, ये लीजिए आप, सबसे पहले आप ही खाइए। और बहुत मीठा निकला है पपीता, बहुत टेस्टी भी है। तो मैंने किचन में ही खाना स्टार्ट कर दिया है और एक पीस मैंने लड्डू गोपाल को भी दे दिया है, क्योंकि घर पे लड्डू अकेला रहता है ना, बच्चे स्कूल चले जाते हैं तो वो ही रहता है घर पे। तो मैंने आज बनाई है पीली खिचड़ी, इसको पीली ताहिरी बोलते हैं, गांव में तो ताहिरी बोलते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो पीली खिचड़ी ही इसको बोले जाते हैं या पीले चावल बोले जाते हैं ना। तो हस्बैंड जी आ गए हैं घर पे और मुझे इनके साथ कहीं जाना है, तो जल्दी जल्दी मैंने सोचा इनको खाना खिला देती हूँ। और बच्चे भी आ गए हैं घर पे स्कूल से और आपसे कुछ बात कर रहे हैं। तो अभी शाम का टाइम है और हम लोग जा रहे थे अभी कहीं बाहर, तो मैंने सोचा चलो बच्चों से कुछ बात करा देती हूँ आपकी, लेकिन ये पता नहीं क्या क्या बोल रही थी। और मैं मार्केट से बहुत सारी सब्जी लेकर आई हूँ, क्योंकि फ्रिज मेरा बिल्कुल खाली हो गया था, कोई भी सब्जी नहीं थी। तो मैं गाजर लेकर आई हूँ, शिमला मिर्च, बथुआ, थोड़ा सा पालक लेकर आई हूँ, धनिया और फूल जो गोभी होती है वो लेकर आई हूँ। तो बहुत सारी सब्जियाँ लेकर आई हूँ, लेकिन आ, मैं ना कुछ और लेने के लिए गई थी, यानी बच्चों के लिए कुछ ड्राइंग का सामान लेने के लिए गई थी।
बच्चे भी मेरे साथ में ही गए थे क्योंकि निमिषा को ड्राइंग की कॉपी लेनी थी, ड्राइंग की बुक लेनी थी, तो इसलिए वो भी मेरे साथ ही गई थी। और मैं लेकर आई थी आज शकरकंजी, क्या बोलते हैं आपकी तरफ इनको ज़रूर बताइएगा। ये मीठे आलू भी बोला जाता है इनको, लेकिन हमारी तरफ शकरकंजी बोला जाता है इसको। तो ये देखिए घर के बाहर आई है कोई बारात और काफ़ी ढोल बज रहे थे, तो मैं बाहर आई थी निकल के <laughs> और दूल्हे राजा जी बैठे हैं घोड़े पे। तो ये मंदिर है, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आसपास में जब भी शादी होती है तो मंदिर पे आते हैं यहाँ पे। सो गाइज़ ये जो ब्लॉग आप देख रहे हैं तो ये ट्वेंटी फोर का है, यानी अगले मॉर्निंग का। तो अभी मॉर्निंग हो चुकी है और good morning all of you दोबारा से गाइस। <laughs> और प्लीज़ यार ना मेरी आवाज़ पे मत जाना, क्योंकि गले में थोड़ी सी खराश वगैरह हो रही है ना, तो इसलिए आवाज़ निकलने में थोड़ी सी दिक्कत मुझे हो रही है। और अभी बच्चे सो रहे हैं, हस्बैंड की ट्रेनिंग चल रही है तो वो ट्रेनिंग में बैठे हैं, तो वो भी ग्रीन टी पी रहे हैं। और यहाँ पर मैं पी रही हूँ अपना गर्म पानी, जो मैं मॉर्निंग में हर रोज़ लेती मौसम में जैसे जैसे बदलाव होते हैं वैसे वैसे हमारे भी बदलाव होते रहते हैं, बॉडी में चेंजेस वगैरह होते रहते हैं ना। कभी मूड तो बहुत अच्छा होता है, कभी मूड बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो अभी ना बहुत ज़्यादा मतलब सुस्ती सी चढ़ रही है, क्योंकि नींद पूरी अच्छी नहीं हो पाई है मेरी। और ये देखिए अभी हस्बैंड बैठे हैं ट्रेनिंग में, तो लाइट चली गई थी हमारे घर की, तो अंधेरे में ही बैठे हैं और वो जो गोल वाला रिंग लाइट होता है वो जलाकर बैठे हैं। तो ये बैटरी वाला बल्ब हमारे घर में जल रहा है, बल्ब जल रहा है you know. तो वो लाइट जाने के बाद भी ऐसे ही जलता रहता है। तो काफ़ी अंधेरा है अभी और मैं रज़ाई में ही बैठी थी और मैं आ गई हूँ अब किचन में। और ये बथुआ को ना मैंने पत्ते पत्ते अलग कर लिए निकाल के और बड़े बड़े डंडी जो हैं वो इनके अलग कर दिए हैं। और आलू और शकरकंदी मैंने रात को ही बॉईल कर ली थी, तो थोड़े से आलू मैंने अभी डाले हैं पराठे में। तो मैं आज बनाने वाली हूँ यहाँ पे बथुए के पराठे, जो कि मेरे तो फेवरेट हैं। और बथुआ मुझे साग में भी बहुत अच्छा लगता है और बथुए की कचौड़ी, बथुए के पराठे मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। बथुए को अच्छे से वॉश कर लिया है मैंने और अब बॉईल करने के लिए रख दिया है मैंने कढ़ाई में। तो थोड़ी सी बस भाप लगानी है इसको, जैसे ही थोड़ा सा उबाल आ जाएगा इसमें, इसे मैं फिर दूसरे बर्तन। तो बथुआ हमारा बॉईल हो चुका था, तो रात के उबले हुए बथुआ और आलू अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो मैंने सोचा चलो खाना भी फटाफट बना लेते हैं। तो मैंने एक कटोरी चावल धो के कुकर में डाल दिए हैं बनने के लिए। तो आलू ना मैंने थोड़े ज़्यादा करके बॉईल किए थे रात में, तो उनकी थोड़ी सी हम सब्ज़ी बना देंगे। तो मैंने एक प्याज काट ली है, तीन मैंने ग्रीन चिली को चॉप कर लिया है और एक प्याज को बारीक चॉप कर लिया है और आलू को भी अच्छे से मैश कर लिया है। तो थोड़ी सी सब्ज़ी के लिए मैंने अलग से निकाल लिए थे। तो बथुए में थोड़े से आलू भी हमने डाल दिए हैं और उसने अच्छे से मैश कर लिया है मैंने मैशर से। आप चाहें तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन मुझे मोटे आलू बिल्कुल नहीं चाहिए, इसलिए मैंने मैशर का इस्तेमाल किया है। एक बड़ी कटोरी मैंने गेहूं का आटा लिया है और आधा कटोरी मैंने यहाँ पे चावल का आटा भी डाला है, ताकि जो मेरे पराठे होंगे वो थोड़े क्रिस्पी होंगे। एक चुटकी मैंने अजवाइन को क्रश करके डाल लिया है। थोड़ा सा मैंने हींग डाला है, क्योंकि हींग भी डालना बहुत अच्छा लगता है मुझे पराठे में, कचौरी में। और थोड़ी सी पत्ता मेथी सूखी मैंने मिला ली है। थोड़ा सा स्वाद के लिए मुझे डा, डालना है यहाँ पे ब्लैक सॉल्ट और हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर मैंने ऐड कर लिया है यहाँ पे। अभी इसे रख देंगे अलग को और मैं सब्जी को फ्राई करूँगी, जो सब्जी के लिए मैंने यहाँ पे प्रिपेयरिंग की थी। तो थोड़ी सी आलू को मैंने तड़का लगा देना है। चावल मेरे बन के तैयार हो गए हैं। तो थोड़ा सा मैंने जो बेसिक मसाले हैं उनको पानी में घोल के ऐड कर दिया है बर्तन में। तो अच्छे से भूनने देंगे मसाले को और फिर मैंने आलू डाल दिए हैं यहाँ पे। तो पाँच मिनट मुझे आलू भी रोस्ट करने हैं मसाले में और फिर पानी डाल के मैं इन्हें कुक होने दूँगी। तो मुझे चावल के साथ खाने हैं, तो इसलिए थोड़े से मैं इन्हें पतले ही बनाऊँगी।
तो थोड़ा सा प्याज मैंने चॉप कर लिया है आटे के लिए और थोड़ा सा धनिया भी चॉप कर लिया है। यहाँ पे दोनों को मिक्स करके अच्छे से आटे को लगा लेंगे, क्योंकि धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है कचौड़ी में या पराठे में, तो मुझे ये भी डालना बहुत अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसके कचौड़ी बना सकते हैं, पराठे ना खाना पसंद करते हो तो आप कचौड़ी भी तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही यम्मी है और मैंने ना थोड़ा सा भी इसमें पानी ऐड नहीं किया है और ऐसे ही लगाकर तैयार कर लिया है आटा। तो फटाफट इसके पराठे बनाने शुरू कर देंगे, क्योंकि अगर हम थोड़ी सी भी देर करेंगे तो हमारा आटा जो है वो पतला हो जाएगा। तो मैंने फ्राई पैन ले लिया है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और अब जो मैंने पराठा बेला है उसमें इसे इस पर सिकने देंगे, वो भी धीमी धीमी आँच पे, ठीक है। तो ये इस पर बहुत अच्छे से सीख जाएगा और एकदम क्रिस्पी बनके तैयार होगा। और ये देखिए बनके तैयार है मेरा क्रिस्पी क्रिस्पी पराठा। तो आप अपने बच्चों को लंच बॉक्स में भी इसे बनाकर दे सकते हैं, आप ब्रेकफास्ट में इसे बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी है। अगर आप ऑयली खाना पसंद कम करते हैं तो आप इसे नॉनस्टिक पे तवे पे आसानी से बना सकते हैं और रोटियां भी इसकी बना के खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इधर हमारी सब्जी भी बनके तैयार है। थोड़ा हरा धनिया हमने चॉप करके डाल दिया है। मेरे पराठे भी ढेर सारे बनके तैयार हैं गाइस। कैसे लग रहे हैं आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस। पता नहीं आज मैंने बहुत मुश्किल से ये ब्लॉग को आ, मतलब वॉइस ओवर किया है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है। आई होप अच्छा लगा होगा आपको।